सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 27 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न मार्क करना पहले इसको। क्या है प्रश्न कि अभी हाल ही में किस राज्य के मोइदाम को भारत का तैयालीसवां फोर्टी थर्ड नंबर का यूनेस्को विरासत स्थल बनाया गया है? तो ये आपको मिलेगा असम में। आपको पता है अभी यूनेस्को विश्व धरोहर समिति की छियालीसवीं फोर्टी सिक्स नंबर का सत्र का आयोजन ये भारत में किया जा रहा है, नई दिल्ली में, 21 जुलाई से लेके 31 जुलाई 2024 तक। और यहीं पे अभी असम के मोइदाम, जो कि अहोम राजवंश की टीला दफन प्रणाली है, उसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में अभी शामिल कर लिया गया और इस तरह से ये भारत की फोर्टी थर्ड नंबर का वर्ल्ड हेरिटेज साइट बन गया है। मोइदाम की बात करें, ये जो मोइदाम है ये यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाला असम और उत्तर पूर्व का तीसरा स्थल है। इसे सांस्कृतिक श्रेणी में यानी कि कल्चरल कैटेगरी में शामिल किया गया। अगर ये असम और उत्तर पूर्व का तीसरा विश्व धरोहर स्थल है तो इससे पहले दो कौन-कौन से रह चुके हैं? तो एक तो असम का काजीरंगा नेशनल पार्क और असम का ही मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये ऑलरेडी यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल हैं। और कौन सी कैटेगरी में? प्राकृतिक श्रेणी में, नेचुरल कैटेगरी में। और इस बार ये जो असम या उत्तर पूर्व का जो ये तीसरा वाला विश्व धरोहर स्थल बना है, कौन सा? मोइदाम, ये कल्चरल कैटेगरी में बना है, सांस्कृतिक श्रेणी में। ये जो मोइदाम हम बोल रहे हैं, इसे आप बोलोगे आत्मा के लिए घर, मतलब ये एक दफन स्थल है जो कि मूल रूप से ईंट और पत्थर के खोखले तहखाने हैं, जिसमें अहोम राजवंश के राजाओं और राजघरानों के सदस्यों के अवशेष हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो यूनेस्को है ये विश्व धरोहर स्थलों को तीन पार्ट में डिवाइड करता है, सांस्कृतिक श्रेणी, प्राकृतिक श्रेणी और मिश्रित श्रेणी, यानी कि कल्चरल कैटेगरी, नेचुरल कैटेगरी और मिक्स्ड कैटेगरी में। और मिक्स्ड कैट-, मिक्स्ड कैटेगरी से आपको याद रखना है, सिक्किम में जो काजीरंगा नेशनल पार्क है वो मिक्स्ड कैटेगरी में, मिश्रित श्रेणी में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय विरासत है, जिसे 2016 में शामिल किया गया था। और इस तरह से ये भारत का चौंतीसवां, थर्टी फोर्थ नंबर का विश्व धरोहर स्थल बना था। वैसे अगर पूरी दुनिया में देखें ना, किस देश में सबसे ज्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, विश्व धरोहर स्थल है, तो आंसर होगा इटली। यहाँ पे सबसे ज्यादा है, कितने? 59। उसके बाद चाइना, चाइना में 57 है, भारत में अभी 43 हो चुके हैं। इस तरह से आप लिस्ट में, रैंकिंग में देखोगे, अगर हम रैंकिंग बनाते हैं कि किस देश में सबसे ज्यादा विश्व धरोहर स्थल है, तो पहले पे इटली हो गया, दूसरे पे चाइना हो गया और भारत छठवें स्थान पे आता है 43 विश्व धरोहर स्थलों के साथ में। अच्छा, अगर यूं पूछ लें कि यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाले भारत के पहले स्थल कौन-कौन से हैं? अजंता गुफा, एलोरा गुफा जो महाराष्ट्र में है, उसके अलावा आगरे का किला और ताजमहल जो कि उत्तर प्रदेश में है। इन चारों को सबसे पहले शामिल किया गया था 1983 में। अभी लेटेस्ट हमने देखा फोर्टी थर्ड नंबर का बन गया अभी 2024 में, कौन सा? असम का मोइदाम।
उससे पहले पिछले साल दो बने थे। 42 नंबर का बना था होयसला मंदिर जो कि कर्नाटक में है और 41 नंबर की वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना था शांति निकेतन जो कि पश्चिम बंगाल में है। और फिर 2021 में बने थे दो 40 नंबर का धोलावीरा जो कि गुजरात में है और 39 नंबर का काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर बना था जो कि तेलंगाना में है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी कौन सा नया बना, क्या बना, वो सब मैंने आपको बता दिया डिटेल में। विश्व में सबसे ज्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स किस देश में है वो भी मैंने आपको बता दिया। इस मामले में भारत कौन से स्थान पे आता है, सबसे पहले भारत में कौन कौन से बने थे वो भी मैंने आपको बता दिया। अभी लेटेस्ट लास्ट के तीन चार कौन कौन से बने, कब बने वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान में रखना। वैसे आप जानते हो हमारे केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री कौन है, गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। बाकी यूनेस्को की बात करें, स्थापना होती है 1945 में। यूनेस्को मतलब United Nation Educational and Scientific and Cultural Organisation, headquarter मिलेगा पेरिस फ्रांस में और डायरेक्टर जनरल है ऑद्रे उजाले। अच्छा, यहाँ पे दो तीन पॉइंट आपको और बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है कि एक तो अभी यूनेस्को ने बताओ किसे भारत के पंद्रहवें अमूर्त धरोहर के रूप में चुना था, तो आंसर होगा गरबा डांस को जो कि गुजरात का है। अमूर्त धरोहर मतलब इंटेंजिबल साइट्स जिन्हें आप छू नहीं सकते। इससे पहले चौदहवें नंबर का था पश्चिम बंगाल की दुर्गा पूजा। और उसके अलावा एक पॉइंट ये याद रखना कि अभी केरल के कोझिकोड को भारत के पहले साहित्य के शहर, फर्स्ट सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में घोषित किया गया था और ग्वालियर को संगीत का शहर। वैसे ये सारे पॉइंट मैं आपको कई बार बता चुका हूं, तो ये अब आपको याद होने लगी होंगी चीजें। ठीक है, अभी हम अगला प्रश्न देखते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लेना, फिर से बोल रहा हूं एग्जाम में पूछा जाएगा ये प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगला प्रश्न पूछ रहे हैं, अगला वाला भी इंपॉर्टेंट है कि 2034 के ओलंपिक और पैरालंपिक शीतकालीन खेलों की मेजबानी ये कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा अमेरिका। एक्चुअली में अभी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो एक सौ बयालीसवां वन फोर्टी टू नंबर का सत्र हुआ, सेशन हुआ कहाँ पे? पेरिस फ्रांस में। और वहीं पे ये फैसला लिया गया कि 2034 में जो विंटर ओलंपिक्स और पैरालंपिक्स हैं वो कहाँ पे होंगे? अमेरिका में होंगे। अमेरिका के यूटा राज्य के साल्ट लेक सिटी में होंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, ये जो साल्ट लेक सिटी है इसने 2002 में पहली बार विंटर ओलंपिक की मेजबानी की थी। अब फिर से एक बार विंटर ओलंपिक्स को ये होस्ट करेगा, लेकिन कौन से वाले? 2034 वाले। तो ये याद रखना। वैसे मैं आपको रिवाइज करवा दूं, 2022 में जो विंटर ओलंपिक्स हुए थे वो चाइना में हुए थे। भाई चार चार साल में होते हैं। देखो विंटर ओलंपिक्स चार चार साल में, समर ओलंपिक्स वो भी चार चार साल में, लेकिन विंटर ओलंपिक और समर ओलंपिक के बीच में आप गैप देखोगे तो दो दो साल का रहता है। तो अब अगले जो विंटर ओलंपिक्स हैं वो 2026 में होंगे और कहाँ पे होंगे? इटली में होंगे। इटली में मिलान और कार्टिना नामक स्थान पे होंगे। फिर उसके अगले वाले 2030 में होंगे। अब ये 2030 वाले कहाँ पे होंगे ये मैं आपको आगे बताऊंगा। और अभी हमने देखा 2024।
वाले ये अमेरिका में होंगे। आपको याद है पिछले साल इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की 141वां सत्र 141 नंबर की जो बैठक है वो भारत में हुई थी। भारत में भी कहा? मुंबई में। तो ये आप ध्यान में रखना। अच्छा, इसी तरह से कुछ और गेम्स में आपको बताता हूं कि उन गेम्स को किस किस ने होस्ट किया और कौन कौन से देश होस्ट करेंगे, मेजबानी करेंगे। जैसे कि 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं वो हुए थे बर्मिंघम इंग्लैंड में। फिर उसके बाद 2026 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, पहले बोला गया था कि वो ऑस्ट्रेलिया में होंगे, लेकिन याद रखना ये Current Affairs की न्यूज़ है। वैसे मैंने आपको बता दिया कई बार कि अभी ऑस्ट्रेलिया ने मना कर दिया कि हम इसे होस्ट नहीं करेंगे, तो ये पॉइंट ध्यान में रखना। बाकी उन्नीसवें जो एशियन गेम्स हुए थे पिछले साल हांगजाऊ चाऊ चाइना में, और अगले वाले 2027 में होंगे आइची जापान में। और समर ओलंपिक की बात करें तो 2020 में जो टोक्यो ओलंपिक हुए थे टोक्यो जापान में, 2024 में पेरिस फ्रांस में हो रहे हैं और 2028 वाले लॉस एंजल्स अमेरिका में होंगे। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में जो बाईसवां संस्करण हुआ था कतर में हुआ था, याद होगा, जिसे अर्जेंटीना ने जीता था, फ्रांस को हराया था। अब 2026 वाले तीन देशों में होंगे, मैक्सिको, कनाडा और अमेरिका में। अच्छा, इससे भी संबंधित एक Current Affairs का प्रश्न हम पढ़ चुके हैं, लेकिन वो होमवर्क प्रश्न के रूप में मैं आपसे पूछ रहा हूं कि फीफा वर्ल्ड कप 2034 वाले ये कहां पे होंगे? 2034 में जो फीफा वर्ल्ड कप होंगे वो कहां पे होंगे? चिंता मत करो, ये सारे प्रश्न जो मैं आपसे पूछ रहा हूं ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं। अगर आप डेली और रेगुलर crack exam चैनल पे Current Affairs पढ़ते हैं तो बीच बीच में जो भी प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं ये सब आपको टिप्स पे याद होंगे, मुंह जबानी याद होंगे। देखना यह है कि आप कितना रेगुलर रहते हैं। इरेगुलर रहोगे तो फिर तो तो फिर थोड़ा सा डाउट है। चलो बताओ फिर देखें किस किस को पता है। बाकी आप जानते ही हो अभी T twenty men's world cup ये 2024 वाले वेस्ट इंडीज और अमेरिका में हुए थे, और अगली बार 2026 वाले ये कहाँ पे होंगे? भारत और श्रीलंका में। फिर उसके नेक्स्ट वाले 2028 में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होंगे। वही महिलाओं में अगर बात करें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो वुमेन्स वाला है अभी 2024 में ये बांग्लादेश में होगा, और अगला वाला 2026 वाला इंग्लैंड में होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन के साथ साथ जो एक्स्ट्रा मैंने आपको जानकारियां दी है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं और आगे बढ़े उससे पहले नए स्टूडेंट्स को मैं बता दूं कि इनका पीडीएफ आपको कहाँ पे मिल जाएगा इन सभी क्वेश्चंस का, और ये जो भी डिटेल जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ ये सब उस पीडीएफ में आपको मिल जाएगी। वो पीडीएफ बिल्कुल फ्री है। अभी आपको पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो टेलीग्राम खोल करके उसमें crack exam चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे डायरेक्ट अपने चैनल पे पहुंच जाएंगे, वहां पे ज्वाइन कर लेना। जब भी पीडीएफ आएगा, जब भी कोई वीडियो का या मुझे कोई भी अपडेट देना होता है तो उसका नोटिफिकेशन वहां पे तुरंत आपको मिल जाएगा। ये उसका फायदा है। और बाकी सेशन आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार अपने वीडियोस को शेयर जरूर करना, ताकि जिस तरह से इन वीडियोस को देख करके आपको अच्छा लगता है, आपकी नॉलेज बढ़ती है, आपका सपोर्ट देख करके मुझे भी अच्छा लगे। चलो फिर अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे अभी विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा 22 जुलाई को। तो हर साल 22 जुलाई को वर्ल्ड ब्रेन डे के रूप में मनाया जाता है। थीम क्या है? मस्तिष्क स्वास्थ्य और रोकथाम। पहली बार इस दिन को 2014 में मनाया गया था। और ब्रेन से संबंधित एक और दिवस हमने पढ़ा था अभी, वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, वो 8 जून को होता है, याद रखना। वैसे ब्रेन का सबसे बड़ा भाग, ये प्रश्न आता है एग्जाम में, ब्रेन का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? सेरिब्रम है, प्रमस्तिष्क जिसे बोलते हो। और छोटा मस्तिष्क यानी कि लिटिल ब्रेन किसे कहते हैं? अनुमस्तिष्क को, सेरिबेलम को। अच्छा, एक प्रश्न एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है ये कि मानव मस्तिष्क के बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? Outer covering of human brain, दृढ़तानिका, ड्यूरा मैटर। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं मस्तिष्क से संबंधित। बाकी डे वाला प्रश्न देखो, जुलाई के सारे इंपॉर्टेंट डेज मैंने आपको कल भी रिवाइज कराए थे, परसों भी कराए थे, आज फिर से रिवाइज करा रहा हूं, मेरे साथ साथ बोलना ताकि ये आपको याद भी हो सके। तो 1 जुलाई को 3 दिवस मनाए थे, national doctor day, GST day और नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे। 2 जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे, खेल पत्रकार दिवस और वर्ल्ड यूएफओ डे। 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस, international plastic bag free day. 6 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस, 6 जुलाई को वर्ल्ड जूनोसिस डे। 10 जुलाई को नेशनल फिश फार्मर डे, राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस। 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, 12 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस और वर्ल्ड पेपर बैग डे। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस, वर्ल्ड यूथ स्किल डे। 17 जुलाई को विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस, world day for international justice. 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस। 20 जुलाई को वर्ल्ड चेस डे और इंटरनेशनल मून डे भी होता है। 22 जुलाई को राष्ट्र ध्वज दिवस, नेशनल फ्लैग डे। 23 जुलाई को राष्ट्र प्रसारण दिवस मनाया और अभी 24 जुलाई को राष्ट्र आयकर दिवस, इनकम टैक्स डे के रूप में मनाया था। तो ये जुलाई के सारे इंपॉर्टेंट डेज, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसने अपोफिस क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करने के लिए रामसेस मिशन को शुरू करने की घोषणा की है? तो आंसर होगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। तो ये जो एपोफिस एस्टेरॉयड है, क्षुद्र ग्रह है, ये 2029 में पृथ्वी के बहुत पास से गुजरेगा। तो उस समय इसका अध्ययन करने के लिए, स्टडी करने के लिए ये बहुत अच्छा समय होगा हमारे पास। तो इसीलिए अभी यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने कहा कि वो इसकी स्टडी के लिए रामसेस मिशन को शुरू करेंगे। और जब उस समय 2029 में ये जो क्षुद्र ग्रह है जिसका नाम एपोफिस है, ये पृथ्वी के सबसे पास से गुजरेगा, लेकिन उस समय भी आप इसकी जो दूरी देखोगे पृथ्वी से, वो 32,000 किलोमीटर की दूरी पर ये होगा। और फिर भी ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, या सबसे नजदीक का ही हम इसको कह रहे हैं, क्योंकि इतने बड़े आकार का क्षुद्र ग्रह लगभग 5000 से लेकर 10,000 सालों में केवल एक बार पृथ्वी के इतने करीब आता है। तो याद रखना क्षुद्र ग्रह का नाम क्या है और ये रामसेस मिशन उसकी स्टडी के लिए किसने शुरू किया है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी शुरू करेगा। अच्छा, मैंने आपको बताया था एस्टेरॉयड बेल्ट होती है, ये किन दो ग्रहों के बीच में होती है? मंगल और बृहस्पति के बीच में, मार्स और जुपिटर के बीच में।
एक अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस हम कब मनाते हैं? अभी मनाया था कुछ दिन पहले ही, तीस जून को। आपको याद होगा अभी इसी साल बंगलुरु के प्रोफेसर हैं जयंत मूर्ति, उनके नाम पे एक क्षुद्र ग्रह, एक एस्टेरॉइड का नाम रखा गया था। उसके अलावा नासा ने कहा था कि वो एक साइकी मिशन को लॉन्च करेगा। साइकी क्या है? ये एक विशिष्ट धातु क्षुद्र ग्रह है और उसी का पता लगाने के लिए नासा ये साइकी मिशन को लॉन्च करेगा। वैसे आपको याद हो तो नासा ने बृहस्पति यानी कि जुपिटर के ट्रोजन क्षुद्र ग्रहों का अध्ययन करने के लिए लूसी मिशन भी लॉन्च किया है। और यूरोपियन स्पेस एजेंसी की अगर हम बात करते हैं, स्थापना इसकी हुई थी 1975 में, हेडक्वार्टर पेरिस में हो गया और इसके डायरेक्टर जनरल है जोसेफ। और बृहस्पति यानी कि जुपिटर के चंद्रमाओं पर जीवन की खोज करने के लिए यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने ही ज्यूस मिशन लॉन्च करने की घोषणा की थी। और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने सौरमंडल के पिंडों यानी कि सोलर सिस्टम बॉडीज का निरीक्षण करने के लिए यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप को लॉन्च किया था। उसके अलावा यूरोपियन स्पेस एजेंसी के गया स्पेस टेलीस्कोप ने शिव और शक्ति नामक दो प्राचीन तारों की धाराओं की खोज की थी। ये सारे प्रश्न मैं आपको Current Affairs में पढ़ा चुका हूं, लेकिन अभी सारे मैंने आपको एक साथ रिवाइज करा दिए, तो इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में फ्रांस की रोटेक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी जीतने वाली पहली महिला रेसर कौन बन गई है? तो आंसर होगा अतिका मीर। तो अतिका मीर ये नौ वर्ष की है, मात्र नौ वर्ष की है, जम्मू कश्मीर श्रीनगर से है ये। और अभी फ्रांस में आयोजित रोटेक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी को जीतने वाली ये पहली महिला रेसर बन गई हैं। भारत की नहीं, पूरी दुनिया की पहली महिला रेसर बन गई हैं। क्या नाम है? अतिका मीर इनका नाम है। अच्छा, इसी तरह से एक और मीर का नाम आपको याद आएगा, बिल्किस मीर। अभी 2024 पेरिस ओलंपिक में जूरी सदस्य बनने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी थी, याद होगा आपको। बाकी और भी महिलाएं हैं, ये सारी इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी कारण से ये पहली बार बनी है। जैसे कि आ, क्या बनी है, मतलब जैसे कि जैसिंता कल्याण की बात करते हैं तो भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर बनी थी। पिच क्यूरेटर कहते हैं जो क्रिकेट ग्राउंड में जो पिच होता है, क्रिकेट का पिच, उसकी देखभाल करने वाले को। लिंडी कैमरून भारत में ब्रिटेन की पहली महिला हाई कमिश्नर उच्चायुक्त बनी, तो इनका नाम भी याद में रखना। अच्छा, इसी तरह से कुछ और रेसेस के बारे में मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, मजा आएगा आपको। एक तो आपको याद होगा, अभी एक भारतीय रेसर हैं, उन्होंने अपने करियर की पहली फॉर्मूला टू रेस को जीता था, जो Hungary Grand Prix Formula two race हुई थी उसको इन्होंने जीता था। इनका नाम क्या है? कुश मेनी इनका नाम है। बाकी मोटो जीपी इंडिया के अभी ब्रांड एम्बेसडर बने थे कौन? शिखर धवन। और मोटो जीपी इंडिया 2025 में ये उत्तर प्रदेश में होगा, नोएडा में जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है वहां पे। लास्ट टाइम 2023 में हुआ था Moto GP India, Buddh international circuit में ही हुआ था, और उसको जीता था मार्कोस बेच्चेजी ने, वो इटली से थे। वैसे आप जानते हो पहली बार जो ई फॉर्मूला रेस हुई थी भारत में वो हैदराबाद में हुई थी और अब 2024 में फिर से इसका दूसरा संस्करण भारत में होगा यहीं पे हैदराबाद में। और याद रखना, भारत और दक्षिण एशिया का पहला नाइट स्ट्रीट सर्किट ये कहाँ पे बना है? चेन्नई में। यहाँ पे रात्रि में भी रेसेस हो पाएगी अब। तो ये रेसेस से संबंधित, भारत से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में पेरिस के ग्रेविन संग्रहालय के द्वारा कस्टमाइज्ड सोने के सिक्के से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन है? आंसर होगा शाहरुख खान। तो फ्रांस के पेरिस में जो ग्रेविन म्यूजियम है उसके द्वारा कस्टमाइज्ड सोने के सिक्के से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय एक्टर बन गए हैं Shahrukh Khan. Customised gold coin का मतलब क्या हो गया? मतलब उस सोने के सिक्के को किसी व्यक्ति की फोटो वाला सिक्का बनाया गया है। कस्टमाइज्ड अपने अनुसार उस एक सिक्के को आपने बनाया है। उस तरह के सारे बहुत सारे सिक्के नहीं है प्रचलन में, आपने उसको किसी की फोटो का आकार दे दिया, उस पर किसी की फोटो का आपने छापा है, तो उसे कस्टमाइज्ड सोने का सिक्का बोला है। आपको याद होगा शाहरुख खान से संबंधित एक प्रश्न अभी हमने पढ़ा था कि लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में पार्डो अला कैरियरा अवार्ड मिला था इनको। और अभी शाहरुख खान इसी साल मुथूट ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर भी बने थे। पिछले साल जो आईसीसी वर्ल्ड कप हुआ था जिसमें भारत उपविजेता था, ऑस्ट्रेलिया जीत गया था, उसमें भी ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को ही बनाया था। और इसी साल के स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था जो दादा साहब फाल्के अवार्ड्स 2024 दिए गए थे, सत्तरवां संस्करण था, बेस्ट एक्टर शाहरुख खान रहे थे जवान मूवी के लिए। अच्छा यूं बताओ कि सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं, स्टडी ऑफ कॉइन? तो आंसर होगा मुद्रा शास्त्र यानी कि न्यूमिस्मेटिक्स। आपको याद है अभी भारत का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम कहां पे लॉन्च हुआ था? हैदराबाद में। वैसे भारत में चार टकसालें आपको मिलेगी, टकसाल मतलब जहां पे सिक्के बनते हैं, कहां कहां? कोलकाता, मुंबई, हैदराबाद और नोएडा में। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में भारत का 500वां सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम है अपना रेडियो 90.0 एफएम का उद्घाटन कहां पे हुआ? तो आंसर होगा आइजोल में। तो अभी भारत के 500वें सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम है अपना रेडियो 90.0 एफएम, जिसका अभी उद्घाटन किया है हमारे रेल मंत्री और इन्हीं के पास सूचना प्रसारण मंत्रालय भी है, नाम है अश्विनी वैष्णव। कहाँ पे उद्घाटन किया? मिजोरम की कैपिटल आइजोल में। वैसे अभी अश्विनी वैष्णव जी ने यहीं पे दसवें राष्ट्रीय सामुदायिक रेडियो पुरस्कारों की भी घोषणा की है। तो ये जो अपना रेडियो 90.0 एफएम है, इसके द्वारा डेली किसानों को मौसम की अपडेट दी जाएगी। और रेडियो से याद आएगा, अभी कुवैत में पहली बार हिंदी रेडियो प्रसारण शुरू हुआ था। अभी हमने नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया था 23 जुलाई को ही। और वर्ल्ड रेडियो डे कब होता है? 13 फरवरी को होता है। और इसी दिन एक और दिवस होता है, कुछ दिन पहले शायद मैंने आपसे पूछा भी था, राष्ट्रीय महिला दिवस होता है, national women's day, Sarojini Naidu ji के जन्मदिन को। वैसे आइजोल हमने कहा मिजोरम की कैपिटल होती है, तो मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन है? लाल दुहोमा है। और गवर्नर हरि बाबू कंभमपति है। अब एक प्रश्न का उत्तर दो, बड़ा सिंपल सा प्रश्न है कि चापचार कुट महोत्सव ये किस राज्य में मनाया जाता है, बताइएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि 2030 में जो शीतकालीन ओलंपिक होंगे उनकी मेजबानी कौन करेगा, तो आंसर होगा फ्रांस। तो याद रखना भी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने 2030 में होने वाले विंटर ओलंपिक खेलों की मेजबानी फ्रांस को सौंपी है। एक्चुअली में फ्रांस इन खेलों की मेजबानी के लिए बोली लगाने वाला एकमात्र देश था, तो इसी को बोली मिल गई। वैसे फ्रांस इससे पहले भी तीन बार 1924 में, 1968 और 1992 में विंटर ओलंपिक्स को होस्ट कर चुका है। और वैसे आपको पता ही है अभी 2024 में जो 33वें समर ओलंपिक हैं उसकी भी मेजबानी फ्रांस के पास ही है, फ्रांस होस्ट कर रहा है पेरिस में। और बाकी अभी पीछे प्रश्न में मैंने आपको बताया था कि 2034 की मेजबानी किसको मिली है, आज जो विंटर ओलंपिक है उसकी अमेरिका को। तो दोनों याद रखना, 2030 और 2034। 2030 की तो फ्रांस को और 2034 की अमेरिका को। बाकी इससे पहले वाले प्रश्न में मैंने आपको इससे संबंधित सारे प्रश्न रिवाइज करवाई दिए थे, तो यहाँ पे थोड़ा सा फ्रांस को देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो फ्रांस, फ्रांस की कैपिटल पेरिस होती है। 2024 के समर ओलंपिक यहाँ पे हो रहे हैं, 2030 के विंटर ओलंपिक यहाँ पे होंगे। करेंसी यूरो है, प्रधानमंत्री है गैब्रियल एटल, सबसे युवा और यहाँ के गे प्रधानमंत्री बने थे अभी। और प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन है, जो इस बार रिपब्लिक डे पे हमारे चीफ गेस्ट भी रहे थे। और आपको याद होगा डिजिटली शेंगेन वीजा को जारी करने वाला पहला देश ये फ्रांस ही है। यूपीआई अपनाने वाला पहला यूरोपीय देश ये भी फ्रांस बना था। तो ये ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में फिर से किसे चुना गया है? तो आंसर होगा नीता अंबानी को। तो रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन और जो भारत के सबसे अमीर व्यक्ति है मुकेश अंबानी, उनकी वाइफ है नीता अंबानी, और इन्हीं को भारत की ओर से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्य के रूप में भी फिर से चुना गया। नीता अंबानी को पहली बार 2016 में रियो ओलंपिक के दौरान इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का सदस्य चुना गया था और इस तरह से इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की सदस्य बनने वाली वो पहली भारतीय महिला बनी थी और इस तरह से आठ साल के बाद एक बार फिर से उन्हें चुना गया है। बता ही दिया था मैंने आपको इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की अभी 142वीं जो बैठक हुई थी कहाँ पे हुई? पेरिस फ्रांस में। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात करें, स्थापना होती है 23 जून 1894 में, इसलिए 23 जून को इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाते हैं। हेडक्वार्टर लुजैन स्विट्जरलैंड में है और डायरेक्टर जनरल है थॉमस बाक। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र राहत और कार्य एजेंसी, इंग्लिश में बोलोगे तो United Nation Relief and Work Agency, इसको आतंकी संगठन घोषित करने वाले विधेयक इस बिल को किसने मंजूरी दे दी है? तो आंसर होगा इसराइल। तो अभी इजरायली संसद ने, जिसे आप निसेट बोलते हो, और उसी ने अभी United Nation Relief and Work Agency यानी कि संयुक्त राष्ट्र राहत और कार्य एजेंसी को आतंकवादी संगठन घोषित करने वाले बिल को पारित कर दिया, मंजूरी दे दी है। ऐसा क्यों किया इन्होंने? क्योंकि इन्होंने फिलिस्तीनी शरणार्थियों को शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाएं दी और राहत के कार्य उपलब्ध करवाए। तो इसराइल ने कहा कि भैया गाजा पट्टी में हमास जो है वो एक आतंकी है और आप उसका साथ दे रहे हो, उसकी हेल्प कर रहे हो, इसका मतलब आप भी आतंकवादी हो गए, हम आपको आतंकवादी घोषित करते हैं। ये कारण है। देखो United Nation Relief and Work Agency की बात करें, ये स्थापित हुआ था 1949 में, हेडक्वार्टर अम्मान जॉर्डन में आपको मिलेगा। और इसराइल से बात करें, capital Jerusalem, currency Israeli new shekel, प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू है, प्रेसिडेंट है इसाक हर्जोग। और आपको याद है पिछले साल जो लड़ाई हुई थी यहाँ पे, तो वहां से इसराइल से भारतीयों को निकालने के लिए हमने ऑपरेशन अजय चलाया था। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। ये थी आज की आपकी Current Affairs की क्लास। कमेंट करके जरूर बताइएगा सेशन आपको कैसा लगा, और अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया, भूल गए, तो अब याद दिला रहा हूँ, वीडियो को लाइक कर दीजिए जाने से पहले, दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार शेयर जरूर कर दीजिएगा। आज की वीडियो के लाइक का टारगेट रखते हैं 5000 लाइक का, तो प्लीज इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। बाकी चलो अभी कल के Current Affairs का मैं आपको क्विक रिविजन करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो यहाँ पे हम 26 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन कर रहे हैं। पहला प्रश्न पूछा, वर्ल्ड पैराग्लाइडिंग चैंपियनशिप 2024 की मेजबानी ये कौन सा राज्य करेगा? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। फिर पूछा 21वां बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास खान क्वेस्ट 2024 ये कहाँ पे हुआ? मंगोलिया। फिर पूछा अभी किसे भारतीय लागत लेखाकार संस्थान का अध्यक्ष बनाया गया? विभूति भूषण नायक। राष्ट्रीय आयकर दिवस मनाया गया 24 जुलाई। और हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? 82 है, टॉप पे सिंगापुर था। भारतीय नौसेना के स्टील्थ फ्रिगेट त्रिपुट का निर्माण किस शिपयार्ड ने किया? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड। और फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत वन क्षेत्र वृद्धि के मामले में कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। फिर पूछा राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का नाम बदल के क्या कर दिया गया? गणतंत्र मंडप। टीबी मुक्त नगर पालिकाओं के लिए स्वास्थ्य नगरम परियोजना को शुरू किया तेलंगाना ने। और आखिरी प्रश्न पूछा कि फिनिश कंपनी है ह्यूमन मोबाइल डिवाइस, इसने अभी किसे ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा सान्या मल्होत्रा को। तो चलो भी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि इस बैंक ने घोषणा की है कि वो 1 जून 2024 को ग्राहकों के निष्क्रिय खातों को बंद कर देगा। तो आंसर होगा पंजाब नेशनल बैंक। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।